काफ़ी लोगों को पैर के पंजे और टखने में दर्द रहता है। ऐसे में अगर आप पैर के पंजे और टखने दोनों को स्ट्रॉन्ग और फ्लेक्सिबल बनाकर रखते हैं तो ना तो कभी आपको दर्द होगा और ना ही कभी आपकी मांसपेशियों में खिंचाव होगा, बल्कि इससे आपके पूरे पैर की हेल्थ इम्प्रूव होगी और आप हमेशा एक्टिव रहेंगे। इसके लिए ज़रूरी है रेगुलरली फुट और एंकल exercises करना, क्योंकि exercises करने से रेंज ऑफ मोशन इम्प्रूव होती है और फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है। इसके अलावा मसल्स आपके पैर को और भी अच्छे से बेटर सपोर्ट और प्रोटेक्शन दे पाती है। अभी आप video में total eight foot and ankle exercises के बारे में जानेंगे, जिसमें से कुछ स्ट्रेचिंग exercises और कुछ स्ट्रेंथनिंग exercises हैं। आप इन exercises को week में 3 दिन कर सकते हैं और अगर चाहे तो रोज़ भी कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान सी exercises हैं। इन्हें करने के लिए आपको किसी भी तरह के complicated equipment की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट exercise में पहले आपको अपनी पैर की उंगलियों को ऊपर की ओर उठाना है और फिर अंदर की ओर घुमाते हुए एड़ी को ऊपर उठाना है। ऐसा आप 10 बार रिपीट करें। सेकेंड exercise है Toe splay. इसमें आपको अपनी टोज़ को इस तरह से जितना हो सके उतना फैलाना है। इसे भी आप 10 बार रिपीट करें। थर्ड exercise है Toe flexion and extension. इस exercise में आपको अपने हाथ से सभी टोज़ को इस तरह से ऊपर की ओर और नीचे की ओर खींचना है। ऐसा करने से सोल की मसल्स स्ट्रेच होंगी। इसे आप दोनों पैर के लिए 10-10 बार रिपीट करें। नेक्स्ट exercise में टॉवल को फ्लोर पर स्प्रेड करके इस तरह से टोज से टॉवल को इकट्ठा करिए। जब टॉवल इकट्ठी हो जाए तो फिर से स्प्रेड करके रिपीट करें। इस exercise में आपकी पैर की मसल्स स्ट्रेंथन होंगी। इसे दोनों पैरों के लिए 5-5 बार रिपीट करें।
नेक्स्ट एक्सरसाइज है Tennis ball roll. इस एक्सरसाइज में आपको एक Tennis ball को फ्लोर पर रखकर पैर से इस तरह से रोल करना है। ऐसा करने से सोल मसल्स में मसाज होगी और आर्च पेन भी कम होना शुरू हो जाएगा। ये एक्सरसाइज प्लांटर फेशियाइटिस कंडीशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। इस एक्सरसाइज को आप दो-दो मिनट के लिए दोनों पैरों के लिए करें। अगर Tennis ball नहीं है आपके पास तो आप फ्रोज़न वाटर बॉटल की हेल्प से भी इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज है Stone pickup. इस एक्सरसाइज में आपको स्टोन्स को टोज से उठाना है और फिर दूसरी जगह पर रखना है। इस एक्सरसाइज में भी आपकी पैर की मसल्स स्ट्रेंथन होंगी। नेक्स्ट एक्सरसाइज है Achilles tendon stretch. आपकी हील के ऊपर जो ये कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है इसे Achilles टेंडन कहते हैं। अगर ये टेंडन ज़्यादा टाइट ना होकर फ्लेक्सिबल रहता है तो इससे फुट, एंकल और लेग पेन को कम किया जा सकता है। इस टेंडन को फ्लेक्सिबल रखने के लिए ज़रूरी है इसे स्ट्रेच करना। स्ट्रेचिंग के लिए एक पैर को पीछे और एक पैर को आगे रखें। इसके बाद दीवार या फिर चेयर का सहारा लेते हुए और दोनों टांगों को घुटनों से मोड़ते हुए आगे की तरफ लीन होना शुरू करें। लीन होते ही आपको पीछे वाले पैर के Achilles टेंडन में स्ट्रेच आना शुरू होगा। इस स्ट्रेच को 30 सेकेंड्स तक होल्ड करें और फिर रिलैक्स होकर दूसरे पैर के लिए रिपीट करें। इस स्ट्रेच को आप तीन-तीन बार दोनों लेग्स के लिए रिपीट करें। नेक्स्ट एक्सरसाइज है Sand walking. बिना जूतों के रेत पर चलना पैरों के लिए एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज होती है। इससे मसल्स स्ट्रेच और स्ट्रेंथन होती हैं। लेकिन इसमें ध्यान रखें कि जिन लोगों के पैर में सुन्नपन रहता है, जैसे डायबिटिक पेशेंट्स, तो वो लोग नंगे पैर ना चलें। इससे अगर पैर में कुछ चुभ जाए तो वो घाव बन सकता है, इसलिए वो लोग अवॉइड करें। फिलहाल इस video में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.